Hello and welcome to online Adda for study one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। स्वागत दोस्तों आप सभी को पता है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा और अन्य भर्तियों को लेकर जो भी अपडेट है आप सभी को प्रोवाइड की जाती है online Adda for study channel के माध्यम से। एक बार फिर से दोस्तों आप सभी के बीच हाजिर हैं, जहाँ पे हम बात करने वाले हैं दोस्तों कट ऑफ को लेकर बाईस को महत्वपूर्ण सुनवाई होने वाली है। एक पक्ष का दोस्तों जो है बहस पूरी होगी, दूसरे पक्ष को मौका मिलने वाला, साथ में कॉलेजिस्ट आ चुके जिन्होंने वीडियो नहीं देखा दोस्तों उनके लिए स्पेशली वीडियो भी प्रोवाइड किया गया है। तो यूपीटीईटी 2019 प्रश्न पत्र के बारे में यहाँ बात करेंगे दोस्तों, इसका जो प्रश्न पत्र थोड़ा अलग स्तरीय आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। मैं कहूँगा कि उच्च स्तरीय दोस्तों प्रश्न पत्र आप सभी को देखने के लिए मिलने वाला है। तो जो लोग यूपीटीईटी की तैयारी करें दोस्तों उसके लिए आप लोग तैयार रहें। डीएलएड के डेढ़ लाख अभ्यर्थियों को दोस्तों यूपीटीईटी देने से वंचित हो जाएंगे, क्यों होंगे इस बात पर भी हम बात करने वाले हैं। और साथ में गणित में दोस्तों योग्य शिक्षक नहीं मिले और अगला रिजल्ट किसका आने वाला है एलटी गेट के अंदर, ये भी दोस्तों काफ़ी बड़ा सवाल है। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और वीडियो के एंड में जो आप सभी को एक स्पेशल अनाउंसमेंट दिया जाता है उसको बिल्कुल सुने। जिन्होंने सुन लिया है उनके लिए नहीं है, लेकिन जिन्होंने नहीं सुना उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा के अंदर दोस्तों आप उस अनाउंसमेंट को सुनो और लोगों को भी सुनाएं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि आज जो मैं आप सभी को जो मैंने सर्वे किया था उसके अंदर दोस्तों जो फॉर्म आने की संख्या वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। कल से दोस्तों एक दिन के अंदर, कल तक दोस्तों मेरे पास जो आवेदन आए थे 9800 के आसपास थे, लेकिन आज की डेट में दोस्तों जो आवेदन है वो 10800 के आसपास आ चुके हैं। तो लगभग एक दिन में 1000 आवेदन बढ़ रहे हैं। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं दोस्तों अब काफ़ी ज़्यादा छात्र जो है अभी फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं। तो मुझे इंतजार करना पड़ेगा थोड़ा सा और, क्योंकि जितने ज़्यादा दोस्तों आप सभी के सामने फॉर्म आएंगे उतना ही दोस्तों आंकड़ा आप सभी के सामने एक्यूरेट रहने वाला है। लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं उनहत्तर हज़ार को लेकर। तो उनहत्तर हज़ार कट ऑफ मुद्दे की दोस्तों कॉज लिस्ट आ चुकी है। बाईस तारीख को जो सुनवाई होने वाली है high court of judiciary at Allahabad additional cause list आप सभी के सामने उपलब्ध है। पहले नंबर पर दोस्तों आप सभी का केस लगा हुआ है, जिसमें मैंने आप सभी को बता दिया फ्रेश केसेस की जो संख्या दोस्तों एक से चौदह के आसपास आप सभी को फ्रेश केसेस लगे हुए हैं। और अगर डेली कॉज लिस्ट की बात करें तो पचास केसेज वहाँ पर भी दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिल जाएंगे। तो टोटल नंबर ऑफ केसेज की अगर दोस्तों मैं आप सभी के सामने बात करता हूँ तो जो चौंसठ केसों को सुनने के बाद हमारे केस का नंबर आएगा, मतलब कि साफ तौर पर आप सभी का जो केस की सुनवाई होने वाली है वो लंच के बाद है। लेकिन मैं आप सभी को एक और बात आप सभी को बता दूं, केस के लास्ट स्टेज पर ये ज़्यादा लंबा समय नहीं लगेगा। छात्र इस बात को लेकर परेशान तो है, लेकिन दोस्तों जो उम्मीदें थी कि भाई लगातार सुनवाइयाँ हो जाएं, लगातार सुनवाइयाँ नहीं हो पा रही, क्योंकि आप सभी को पता है मामला तो एडिशनल में है, लेकिन एडिशनल में होने के बावजूद भी सुनवाई लगातार नहीं हो रही है, सबसे बड़ा सवाल है। जैसा कि मैं आप सभी को बता दूं कि दोस्तों बाईस तारीख को अनिल तिवारी बहस करेंगे। अब अनिल तिवारी जी दोस्तों उनकी बहस लगभग जो है आधी हो चुकी है, आधी के आसपास उनकी रह गई है। अगर मैं आप सभी को बताऊं तो लगभग एक या सवा घंटे के अंदर दोस्तों उसी दिन उनका सबमिशन पूरा होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। उसके बाद दोस्तों शिक्षा मित्रों के वकीलों को बोलने का मौका उसी दिन मिल सकता है। जिसमें दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूं कि काफ़ी लोग पूछ भी रहे थे कि शिक्षा मित्रों के वकील एक बार सर कंफर्म करके बता दीजिए। कंफर्म को लेकर मैं आप सभी को बता दूं कि शिक्षा मित्रों के जो वकीलों को मौका दोस्तों जो होगा उनकी तरफ से सबसे पहले अगर बहस करेंगे तो उपेंद्र मिश्रा जी करेंगे, जैसा कि आप सभी को पता है सिंगल बेंच में भी उन्होंने किया था। फिर उसके बाद एच एन सिंह करेंगे जो कि इलाहाबाद के दोस्तों सीनियर एडवोकेट हैं। फिर L P Mishra, आर के सिंह और साथ में दोस्तों आनंद नंदन भी दोस्तों बता रहे थे कि भाई सुप्रीम कोर्ट से आने वाले हैं। इसलिए मैं हर बार की तरह आप सभी को कहता हूँ कि चार से पाँच वकील उनके हैं, क्योंकि चार वकील तो उनके पक्के हैं, लेकिन पाँचों वकील दोस्तों वो कभी भी किसी को भी बुला करके ले आते हैं। क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता है सिंगल बेंच में उन्होंने राधाकांत ओझा जी को दोस्तों लास्ट दिन बुला करके बहस करवा ली थी। तो इसी तरीके से दोस्तों जो है वो एक सुप्रीम कोर्ट के वकील को लेकर बात कर रहे थे, नंदन को लेकर, तो वहाँ पर दोस्तों उनको भी बुलाया जा सकता है। तो ये ये तो यही दोस्तों शिक्षा मित्रों के सारे के सारे वकीलों की बात। अब बात कर लेते दोस्तों उनके टोटल पाँच वकील मैंने आप सभी को बता दें कि ये वकील हो सकते हैं और होने ही वाले हैं, इसमें कोई दोहराए नहीं है। दूसरी बात मैं आप सभी को बता दूँ कि रिजॉइंडर और काउंटर को लेकर भी दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ। रिजॉइंडर पर दोस्तों बीएड की तरफ से अगर कोई बहस करेंगे तो माथुर सर बहस करने वाले, इस तरीके की चीज़ें निकल करके आ रही हैं। तो रिजॉइंडर और काउंटर को लेकर दोस्तों एक एक दिन लग जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उनकी तरफ से दोस्तों आप सभी सोचेंगे अमित कुमार भदौरिया को लेकर, अमित कुमार भदौरिया कम बहस करते हैं दोस्तों, कहीं ना कहीं वो सारे के सारे वकीलों से बहस करवाई जाती है। और अगर अमित कुमार भदौरिया भी दोस्तों इस पर बहस करते हैं तो उसको लेकर भी दोस्तों आपको परेशान होना नहीं पड़ेगा, क्योंकि चार पाँच वकीलों के नाम मैंने बताए हैं, उनमें से दोस्तों हो सकता है कि आर के सिंह बहस ना करें, उनकी जगह पर अमित कुमार भदौरिया दोस्तों बहस कर लें। तो ये तो था दोस्तों टोटल ब्यौरा जो आप सभी के सामने है, क्योंकि इसमें कोई दोहराई नहीं है कि दोस्तों जो कट ऑफ का मुद्दा है वो अंतिम स्टेज में चल रहा है, लेकिन अभी तक जज साहब की तरफ से इस पर लगातार सुनवाइयाँ ना होने की वजह से मामला लटका हुआ है। 21 तारीख को दोस्तों लखनऊ में उपचुनाव होने की वजह से सुनवाई नहीं होने वाली, तो 22 तारीख से दोस्तों अगर जज साहब चाहें तो 23 और 24 को तीन दिन भी अगर इस केस को लगातार सुन लिया जाए तो दिवाली से पहले ऑर्डर तो रिजर्व नहीं होने का, लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं इतना हो सकता है कि आधी से ज़्यादा दोस्तों जो बहस है वो शिक्षा मित्रों की भी समाप्त हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों जब भी दिवाली के बाद कोर्ट खुलेगा तो काउंटर रिजॉइंडर लगने के बाद ऑर्डर रिजर्व होने की संभावनाएं और बढ़ जाएंगी। तो ये तो होगी दोस्तों उनहत्तर हज़ार को लेकर बात। अब बात कर लेते हैं यूपी टीईटी 2019 को लेकर। तो यूपी टीईटी प्रश्न पत्र दोस्तों थोड़ा सा अलग स्तर इस बार आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। क्यों मिलेगा मैं आप सभी को हर बार दोस्तों ये बात समझाता आया हूँ। आप सभी को मैंने जब से दोस्तों सिलेबस चेंज की बात चल रही थी, जब सुप्रीम कोर्ट का दोस्तों निर्णय आया था, उसके बाद ही मैंने आप सभी को बता दिया था कि सिलेबस में बदलाव कोई नहीं होगा, लेकिन दोस्तों जो आपका पेपर होगा वो थोड़ा सा सब्जेक्टिव होगा। पहले होता था कि आपके जो चार ऑप्शन होते थे आपको पढ़ करके लगता था कि आप बड़ी आसानी से आंसर दे सकते हैं, लेकिन अब दोस्तों थोड़ा सी टेट लेवल का आप सभी को क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जो लोग सी टेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए दोस्तों यूपी टेट और भी आसान हो जाएगा। लेकिन दोस्तों जो लोग सोचें कि भाई सीधा हम यूपी टेट टीईटी देंगे और सी टेट के लेवल को ना पढ़ें, तो थोड़ी सी उनके लिए यहाँ पर समस्या देखने के लिए मिल सकती है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा में 2019 में जिस तरह इम्तिहान के कुछ नियम बदले हैं, ठीक वैसे ही प्रश्न पत्र में आंशिक बदलाव के लिए भी तैयारी रही है। परीक्षा संस्था होने वाली प्रश्न पत्र बड़ा उलटफेर करने के पक्ष में नहीं है, लेकिन पेपर स्तरीय बनाने का कार्य शुरू कर दिया गया है। भले ही इस बार की कठिनाई स्तर इंटर तक का ही रखा गया है, लेकिन कई परीक्षा देने वालों को प्रश्न पत्र बदलने का एहसास होना तय है। यूपीटीईटी शासनादेश जारी हो चुका है। एक नवंबर को ऑनलाइन आवेदन दोस्तों आप सभी के सामने होंगे और बाईस दिसंबर को इसकी परीक्षा कराई जाएगी और इक्कीस जनवरी को दोस्तों आप सभी के सामने इसका परिणाम आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पे दोस्तों साफ साफ लिखा है, लेकिन तुक्का और यूं ही परीक्षा देकर उसे उत्तीर्ण करना नहीं आसान होगा, क्योंकि मैंने आप सभी को बताया कि पहले क्या होता था, तुक्का का मीन्स होता है कि भाई अगर आप किसी की ऑप्शन को पढ़ते हैं। चार ऑप्शनों को पढ़ने के बाद दोस्तों आपको लगता है कि हाँ इसका आंसर ये हो सकता है, जिसको हम सब्जेक्टिव कहते हैं। अगर आप सब्जेक्टिव तौर पे किसी का आंसर दे देते हैं तो दोस्तों वो उसको हम तुक्के के तौर पर ले लेते हैं। तो तुक्का यहाँ पर दोस्तों इस बार नहीं चलने वाला है। थोड़ा सा अगर आपने नहीं पढ़ा लिखा होगा तो समस्या आप सभी को UPTET 2019 के देखने के लिए मिल सकती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों डीएलएड के डेढ़ लाख अभ्यर्थियों को लेकर दोस्तों आप सभी के सामने न्यूज़ है कि रिजल्ट ना आने से दोस्तों फंसे पड़े हैं डेढ़ लाख अभ्यर्थी। समस्या क्या है इनकी आप सभी को बताएगा, इनका रिजल्ट नहीं आएगा तो दोस्तों इनको काफ़ी ज़्यादा इंतजार करना पड़ेगा। अब UPTET की डेट तो आगे बढ़ नहीं सकती है क्योंकि डेट बढ़ते बढ़ते दोस्तों दिसंबर में जा चुकी है, उम्मीद थी नवंबर में होने की, लेकिन अब दोस्तों अगर इनका परिणाम आ जाता तो कहीं ना कहीं इनके इनके भी दोस्तों इस बार UPTET हो जाता, अदरवाइज उनको अगली बार के लिए इंतजार करना होगा क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर UPTET दोस्तों साल में एक बार ही होता है, हालांकि दो बार दोस्तों प्रस्तावित है लेकिन एक बार ही करा पाते हैं। तो इस वजह से दोस्तों इनकी जो प्रॉब्लम है वो कहीं ना कहीं बढ़ती जा रही है। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए दोस्तों शुक्रवार में पीएनपी में छात्र पहुंचे भी हुए थे कि भाई जल्दी से जल्दी परिणाम घोषित कर दिया जाए। लास्ट डेट इकतीस अक्टूबर तक अगर परिणाम आ जाता है तो UPTET 2019 उनको देने का मौका मिल जाएगा, लेकिन अभी तक दोस्तों वहाँ से कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स देखने के लिए नहीं मिला है। अगर रिजल्ट दोस्तों जल्दी आ जाता तो काफ़ी फ़ायदा इन छात्रों का भी यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि उन्होंने दोस्तों जो बात कही सचिव ने, उन्होंने कहा कि अभी तक जो परिणाम वो तैयार किया जा रहा है एज सुन एज पॉसिबल उसको जो है पब्लिश भी किया जाएगा, लेकिन अब जब तैयार किया जाए तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा इसमें समय लगने की संभावना है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि इकतीस अक्टूबर तक दोस्तों इनका रिजल्ट भी यहाँ पर निकल कर के आ जाए। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करेंगे एल टी गेट को लेकर, जहाँ पर दोस्तों समस्या बड़ी होती जा रही है, लगातार दोस्तों पद जो है खाली जा रहे हैं, कहीं ना कहीं जो समस्या है वो बढ़ती जा रही है। दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर दोस्तों भर्ती परीक्षा कराई गई थी, जिसमें से अब तक दोस्तों आप सभी के सामने सत्रह अठारह सौ के आसपास पद खाली निकल गए। उम्मीद नहीं थी कि दस हज़ार में से भी पद खाली जाने की संभावना है, क्योंकि चार लाख चार लाख से ऊपर छात्रों ने इस पेपर को दिया था, जिसमें अगर बात करूं कि मैथ के पेपर को दोस्तों उनतीस हज़ार छः सौ नब्बे छात्रों ने दिया था, और जहां पर दोस्तों आप सभी के सामने लगभग साढ़े चार सौ छात्र भी इस पेपर को पास नहीं कर पाए हैं और उनको दोस्तों यहाँ पर समस्या निकल कर के आ गई है। ऐसा ही विज्ञान के अंदर भी आप सभी को देखने के लिए मिला था, वहाँ पर भी दोस्तों पंद्रह हज़ार के आसपास छात्रों ने इस पेपर को दिया था, जहाँ पर दोस्तों काफ़ी बड़ी संख्या में दोस्तों छात्र वहाँ पर भी पास नहीं कर पाए। चौरासी अभ्यर्थियों ने ही सिर्फ और सिर्फ एल टी गेट को परिणाम को पास किया है। अब जो परिणाम आने की संभावना दोस्तों बायोलॉजी या फिर इंग्लिश की है, क्या इंग्लिश में भी दोस्तों यही स्तर रहने वाला है? ऐसी अगर इंग्लिश में भी दोस्तों ये होता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों वहाँ से छात्र इस तरीके से निराश नहीं करेंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। अब दोस्तों जो भी रिजल्ट आने वाले हैं अगर उसमें हंड्रेड परसेंट ना हो, नाइन्टी फाइव परसेंट भी अगर रिजल्ट रहता है तो काफ़ी अच्छा एल टी गेट का रिजल्ट रह सकता है। लेकिन अब तक के दो रिजल्ट आने के बाद से थोड़ी सी समस्या यहाँ पे बन रही है। काफ़ी छात्र ये पूछें कि सर न्यूनतम पासिंग मार्क्स कितना है, तो तीस चालीस पे दोस्तों पासिंग मार्क्स के आधार पे इनको क्वालिफाई माना जा रहा है। अभी तक दोस्तों कोई कट ऑफ नहीं लगाया गया है। कट ऑफ वहाँ पे लगाया जाता है जहाँ पर नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा होते हैं और सीटें कम होती हैं, लेकिन यहाँ पर तो कैंडिडेट ही आधे से आधे हैं, तो कट ऑफ की दोस्तों बात यहाँ बाद में आएगी। तो फिलहाल दोस्तों ये तो रही एल टी गेट को लेकर बात। अब जल्दी दोस्तों दो और परिणाम आने की संभावना है इंग्लिश या बायोलॉजी का, अगले हफ्ते आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। मंगलवार या बुधवार को आप सभी के सामने कोई भी परिणाम जारी किया जा सकता है। तो एल टी के बाद अगर हम बात करें एक स्पेशल अनाउंसमेंट को लेकर, उसके बाद दोस्तों आप सभी को सारी की सारी चीज़ें बता दी जाएंगी। तो ध्यान से देखिएगा इस अनाउंसमेंट को, जो लोग दोस्तों उनहत्तर हज़ार से रिलेटेड हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा दोस्तों इंपॉर्टेंट है।
तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को एक फॉर्म फिल करवाया गया था जो कि कुछ इस प्रकार था। मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस फॉर्म को भरें। साठ पैंसठ पे कितना गुणांक सेफ है, चालीस पैंतालीस पे कितना है, जानने के लिए दोस्तों आपको एक फॉर्म फिल करना है। और अगर आप दोस्तों इस फॉर्म को फिल करेंगे तो आपसे क्या-क्या मांगा जाएगा, क्या-क्या नहीं मांगा जाएगा, वो भी मैं आप सभी को बता देता हूँ। ज़्यादा कुछ नहीं है दोस्तों, सिर्फ आपको यहाँ पर अपना फुल नेम, कैटेगरी डालनी है। कैटेगरी आपकी general, S C, S T, O B C जो भी है, और साथ में आपको इस डिस्ट्रिक्ट डालनी है। और जो लोग पी एच कैटेगरी से, एक्स सर्विसमैन से हैं या फिर मैं कहूँगा फ्रीडम फाइटर हैं, वो अपनी डिस्ट्रिक्ट के साथ में दोस्तों अपनी एफ एफ लिख सकते हैं या फिर पी एच लिख सकते हैं, तो जिससे कि उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर दोस्तों उनको कैटेगरी सिलेक्ट कर लें, जो भी कैटेगरी है। सुपर टेट के मार्क्स दोस्तों उनको बता देने कितने उनके मार्क्स आए हैं। साथ में उनको अपना गुणांक बताना है, गुणांक के साथ में उनको अपना कोर्स भी सिलेक्ट कर लेना है जो आप सभी के सामने है। जब दोस्तों आप इन सभी फील्ड को मतलब फिल कर देंगे, फिल करने के बाद में आपको लास्ट में सबमिट बटन।
साठ पैंसठ पे कितना गुणांक सेफ या फिर चालीस पैंतालीस पे कितना गुणांक सेफ, अगर आप इस फॉर्म को फिलअप करना चाहते हो तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक मिलेगा, साथ में कमेंट बॉक्स के अंदर भी दोस्तों आप सभी को लिंक मिलेगा, वहां से जाकर के आप सभी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में दोस्तों आप इस फॉर्म को फिलअप करें, क्योंकि जल्दी से जल्दी मैं इसका रिजल्ट भी आप सभी के सामने पब्लिश करने वाला हूँ। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye and thank you, thank you for watching this video.